किसी भी portable speaker से क्या चाहिए होता है? क्लीन एंड लाउड ऑडियो होना चाहिए, इजी टू कैरी, ड्यूरेबिलिटी और मस्त battery life. और फिर उसके ऊपर और भी कुछ मिल जाए, वो चेरी ऑन टॉप जैसा होता है। तो ये है boat के 90 वॉट आउटपुट वाले water resistant party speakers और ये boat ने लॉन्च किए हैं नौ हज़ार रुपए के। लेकिन ये आपके लिए सही है या नहीं, ये हम चेक करते हैं। चलिए पहले हम चेक कर लेते हैं कि बॉक्स में हमें क्या क्या मिलता है। ये तो रहे स्पीकर्स, काफ़ी सॉलिड फील दे रहा है, तो प्लास्टिक से निकाल लेते हैं। नाइस। और फिर अंदर आपको ये मिलता है जिसके अंदर कुछ केबल्स और डॉक्यूमेंटेशन है। तो ये है ऑक्स केबल, साथ में आती है एक type A to type C cable which I am guessing इसको चार्ज करने के लिए होगी। और फिर आपको कुछ मैनुअल एंड डॉक्यूमेंटेशन भी मिलती है, इन केस आपको कंट्रोल समझने हो तो वो सब हैं। चलिए सबसे पहले ना डिज़ाइन की बात कर लेते हैं। स्पीकर्स देखने में काफ़ी प्रीमियम है। ये कैमो ब्लैक कलर में ही आता है एंड I feel इसकी build quality is really good. Speakers में RGB लाइट्स भी हैं और साइड्स में भी हैं जो म्यूजिक के साथ आप सिंक कर सकते हैं। मल्टीपल मोड्स हैं RGB लाइट के, so you can press here और अपने प्रेफरेंस के हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हैं। अच्छा, बाकी सारे कंट्रोल्स यहीं सामने हैं एंड पीछे यहाँ पे आपको charging port and aux connection के पोर्ट्स मिल जाते हैं। अच्छा, एक और पोर्ट है यहाँ जो आपके डिवाइस को चार्ज कर पाएगा। तो अगर आपको इमरजेंसी में अपना फोन चार्ज करना है तो ये speaker power bank की तरह भी काम करेगा। बाय द वे, नीचे में यहाँ रबर पैड्स दिए हैं boat ने, सो दैट सर्फेसेस पे ना ये स्लिप ना करे। तो आई थिंक ये काफी अच्छी डिटेल उन्होंने ऐड की है। और अब मैं आपको एक चेरी ऑन टॉप वाली इन्फो देता हूँ। ये है IP X6 water resistant. तो मान लीजिए आप पूल में जंप करते हैं और जो स्प्लैश निकल के इसके ऊपर आता है उससे इसको कुछ भी नहीं होगा। हाँ, आप इसको लेके अंदर कूद मत जाइएगा, उतना रेजिस्टेंट नहीं है, बट पूल साइड पार्टीज के लिए ये परफेक्ट है। और इसका जो वजन है वो जस्ट तीन किलो से थोड़ा कम है and you get this handle, तो कैरी करने में बहुत कंफर्टेबल है। चलिए आगे बढ़ते हैं एंड connectivity की बात करते हैं। तो ये स्पीकर्स Bluetooth 5.3 सपोर्ट करते हैं, विच मीन्स आपको फास्ट पेयरिंग मिलती है एंड अप टू 15 मीटर्स तक की रेंज मिलती है। तो आप अपना फोन इससे 15 मीटर तक दूर लेके जा सकते हैं और connectivity लॉस नहीं होगा। एंड एज आई सेड, पीछे में आप ऑक्स केबल कनेक्ट कर सकते हैं, इस पोर्ट से आप कोई भी और डिवाइस को चार्ज कर सकते हैं और इस टाइप सी पोर्ट से आप इस स्पीकर को चार्ज कर पाएंगे। और इसको ना करीब करीब चार से पांच घंटे लगते हैं पूरा चार्ज होने के लिए। अच्छा, यहाँ पे ना एक बिल्ट इन माइक भी है, तो आप ये प्ले एंड पॉज बटन को एक प्रेस करके इनकमिंग कॉल को पिक कर पाएंगे एंड पूरी कॉन्वर्सेशन कर पाएंगे विदाउट टचिंग योर फोन। तो हैंड्स फ्री कॉलिंग का फुल सपोर्ट है। और एक अमेजिंग बात बताता हूँ connectivity पे, आप ऐसे ही और स्पीकर्स ले सकते हैं और उनको आपस में आप कनेक्ट कर सकते हैं, तो आप अपना म्यूजिक को और भी एम्पलीफाई कर पाएंगे। तो मान लो अगर आपने ऐसे ही दो तीन और ले लिए, आप एक बड़े से बड़ा हॉल म्यूजिक से भर सकते हैं। और इनफैक्ट आप ऐसे 128 स्पीकर्स कनेक्ट कर सकते हैं। मतलब मान लो मोटा मोटा एक तरह से आप स्टेडियम ही कवर कर लोगे। अब फाइनली बात करते हैं sound output and audio quality की। देखिए, जब इनकी बात होती है ना तो दो तीन चीज़ें ही इंपॉर्टेंट होती है। पहला, कितना लाउड हो सकता है बिना फटे।
दूसरा कि साउंड कितना क्लीन है, यानी कि ऑडियो क्लैरिटी। और तीसरा बेस कितना बढ़िया है। और देखो वैसे तो और बहुत चीज़ें होती हैं देखने के लिए, लेकिन कंसिडरिंग कि ये दस हज़ार के अंदर की कैटेगरी का speaker है, तो ये तीन चीज़ें भी अगर होना तो बहुत है। तो पहली बात तो इसका आउटपुट है 90 वॉट्स और ये आता है with boAt's signature sound. Basically it can get very loud and to be honest मैंने तो इसको अभी तक फुल वॉल्यूम पर चलाया ही नहीं है। मतलब मेरे फोन पे मैंने इसको 25% वॉल्यूम पे रखा है और मेरे लिए तो वो ही इनफ है। इनफैक्ट एक डेमो ही ले लो आप। एंड गाइस इतनी हाई वॉल्यूम पर भी कोई क्लिपिंग नहीं है, मतलब ऑडियो एकदम क्लीन है and I think speakers are doing a fabulous job. मतलब यार आप बेडरूम छोड़ो, आप इसको लिविंग रूम में भी ना बड़े आराम से यूज कर पाएंगे और तब भी आपको इसको 100% वॉल्यूम पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कॉन्फिडेंटली मैं कह सकता हूँ 50 टू 60% भी रखेंगे ना, बहुत सही चलेगा। और इसीलिए मेरे हिसाब से ये बाहर आउटडोर्स भी छोटी गैदरिंग्स में बहुत बढ़िया काम करेगा। और वैसे तो आपको आइडिया मिल गया होगा साउंड क्लैरिटी का, लेकिन इसमें फिर भी आपको दो साउंड मोड्स मिलते हैं। यहाँ एम पर अगर आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आप दो मोड्स के बीच में मोड चेंज कर पाएंगे। एक मोड तो है जो कि बैलेंस्ड मोड है और दूसरा मोड है जिसमें वोकल्स थोड़े और खुल के आते हैं। तो डिपेंड करता है कि आपकी पर्सनल प्रेफरेंस क्या है, लेकिन आपके पास चॉइसेस हैं। And lastly battery and charging की बात करते हैं। तो अगर तो आप इसकी RGB लाइट्स को ऑन रखें एंड वॉल्यूम को रफली 50-60% पर रखें तो ये आराम से 4 से 5 घंटे नॉन स्टॉप चलेगा। लेकिन मेरे हिसाब से तो इसका 30% वॉल्यूम ही बहुत है, 60% छोड़ो, तो उस हिसाब से तो ये और ज़्यादा लास्ट कर सकता है। एंड वैसे इसको आप वाइल चार्जिंग भी प्ले कर सकते हैं, ऑल्दो ये एडवाइज नहीं किया जाता for the sake of batteries health. और जैसे मैंने पहले कहा है कि इसको चार्ज होने में करीब करीब 4 से 5 घंटे लगते हैं। देखिए आपको मैं मोटा मोटा बताता हूँ, 9000 के अंडर ये फैबुलस स्पीकर्स हैं। ड्यूरेबल है, पोर्टेबल है, साउंड क्वालिटी अच्छी है एंड स्पीकर्स काफ़ी लाउड है। And on top of all of this इसमें RGB लाइट्स हैं, हैंड्स फ्री कॉलिंग है, power bank फंक्शनैलिटी भी है। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा पैकेज है मेरे हिसाब से। खैर इन स्पीकर्स के बारे में इतना ही। अगर आपको फिर भी कोई डाउट हो तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में पूछिए, I definitely reach out to you. And अगर आप इंटरेस्टेड हैं टू बाय, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से भी ले सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो definitely hit that like button, subscribe जरूर कीजिए चैनल को और वो बेल आइकन को मार्क करके ऑल जरूर दबाइएगा। मिलते हैं।